हेलो गाइस अगर आपने पोकी मॉन का फर्स्ट एपिसोड देखा है तो उसमें आपने देखा होगा कि पीकाचू के बॉल पर कुछ इस तरीके का इलेक्ट्रिक साइन मना हुआ था लेकिन यार हमको उस एपिसोड के बाद कहीं पर भी इस टाइप के पोकी बॉल का कोई जिक है वो और एक और एक और येल वर्ल्ड वाला जो आंसर है तो पहले हम लोग जान लेते हैं तेखरी को तो पहली तेखरी जो मेरी खुद की तेखरी है कि हो सकता है पिकाचू के बॉल पर जो ये इलेक्ट्रिक साइन है वो एक स्टिकर है जी हमने एनिमे में भी कई बार जब एश ने अपनी जरनी स्टार्ट करी थी और एक त्योरी ये भी कहती है कि इस स्टीकर वाले पोके बॉल को जियोवानी ने मनाया था इसलिए जब भी पिकाचु इस पहली बार बाहर आया था तो पिकाचु ने अलग तरीके की रोशनी आई थी लेक्टरली मतलब थोड़ जाले के बाद भी काफी अलग सा जब पोकेमोन की रिलीजिंग होती है तो काफी अलग सी दिखती है यह तो हमारी थियोरी होगी अब रियल माज़रा जान लेते हैं कि आखिर यह इलेक्ट्रिक साइन आया कहां से तो यार जब हमने पोकेमोन का फर्स्ट एपिसोड देखा था पोकेमोन शुरुआती दौर में और काफी सारे चेंजिस हो रहे थे पोकेमोन में तो यह जो आप पोकेमोन देख रहे हो यह एक पोकेमोन के डिजाइन का बीटा वर्जन है यानि कि पोकेमोन पहले पिक चुक है ऐसा दिखने वाला था मतलब इलेक्ट्रिक टाइप के लिए लेक्ट्रिक बॉल और फायर टाइप के लिए फायर बॉल को जिस तरीके से होने वाला था लेकिन बाद में से चेंज करके पूरा ही नॉर्मल कर दिया इसलिए हमें फर्स्ट एपिसोड के बाद कभी भी पिकाचु की बॉल उस टाइप की नहीं दिखाई गई या किस वारे में क्या ख्याल है क्या ऐसी पोकी बॉल होनी चाहिए थी कमेंट में बताना आज की वीडियो के लिए इतना हम मिलें आपको अपनी अगली वीडियो में तब तक के लिए टाटा बाइबाई